और सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। साथ ही साथ ऑल का बटन दबा लीजिएगा।
तो अगर आप एक बेस्ट फ़ोन लेना चाहते हैं, वो भी पाँच हज़ार रुपये की कीमत में, जिसमें आपको फोर जी सिम वाला फ़ोन मिले और वो टच स्क्रीन भी हो। अगर आप ऐसा एक फ़ोन लेने का सोच रहे हैं जिसमें आपको एक बहुत ही अच्छी स्पेक्स मिले, जिसको आप यूज़ कर सकें डे बाय डे में और आप उसमें कॉल वगैरह अटेंड कर सकें, बाकी अदर वर्क कर सकें। लाइक like, अगर आप एक अच्छा सा फ़ोन लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है, जहां पर मैं आज आप लोगों को बताऊंगा top three best phone under five thousand की रेंज में। तो अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर ज़रूर करिएगा। चलिए इस वीडियो को जल्दी से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अपने तीसरे फ़ोन से, जो कि आता है यहाँ पर Redmi का गो, जो कि एक Redmi Go फ़ोन अच्छा फ़ोन है, इसमें आपको अच्छी स्पेक्स मिल जाती है और साथ ही साथ आप लोगों को यहाँ पर कीमत भी कम मिलती है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और प्राइस। Redmi Go की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस के मामले में क्वाड कोर प्रोसेसर मिलता है 1.4 गिग्स का, जो कि स्नैपड्रैगन 425 प्रोसेसर होता है, जो कि एक अच्छा प्रोसेसर है। जहाँ पर आप लोगों को फोर जी बी रैम, जहाँ पर आप लोगों को वन जी बी रैम मिलती है और सोलह जी बी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है, जो कि आप लोगों को बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस देता है डे बाय डे में। वहीं पर आप लोगों को डिस्प्ले के मामले में 5.6 इंचेस की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि I P S L C D होती है। तो इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले नहीं मिलती है, क्योंकि आप लोगों को थोड़ा सा पुराना फ़ोन मिलता है। इसमें आपको आ, वही ओल्ड फैशन आप लोगों को डिस्प्ले मिलती है, जिसमें आपको मोटे जो है एजेस मिलते हैं और चिन्ह मिलते हैं। देखा जाए तो आप लोगों को यहाँ पर कैमरे के मामले में 8 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर देखने को मिलता है रियर में, यानी कि बैक में एलईडी फ्लैश के साथ, और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। जहाँ पर बैटरी की बात करें तो आप लोगों को थ्री थाउजेंड एम एच की, यानी कि तीन हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है। माइक्रो यूएसबी पोर्ट साथ में आप लोगों को मिलता है। इसमें आपको यूएसबी टाइप सी पोर्ट नहीं मिलता है। अगर देखा जाए तो ये फ़ोन आप लोगों को पाँच हज़ार रुपये की कीमत में मिल जाता है। वैसे अभी आप लोगों के लिए ऑनेस्टली अगर कहूँ तो आउट ऑफ स्टॉक हो सकता है। बाकी मोबाइल वगैरह शॉप पर आप देख पा सकते हैं कि वहाँ पर स्टॉक्स वगैरह रहते हैं, थोड़े कम बजट वाले फ़ोन्स वो लोग रखते हैं। दूसरा फ़ोन हमारा निकल कर आता है Samsung Galaxy M zero one core. जी हाँ दोस्तों, ये फ़ोन भी आप लोगों को अच्छी स्पेक्स मिल जाती है। अगर देखा जाए तो इस फ़ोन में आप लोगों को बढ़िया स्पेक्स मिलती है, साथ ही साथ प्राइस भी ठीक ठाक मिल जाती है। साथ ही साथ इसमें आप लोगों को एक अच्छा कैमरा परफॉर्मेंस, बैटरी और एक अच्छी डिस्प्ले मिल जाती है। सैमसंग आप लोगों को अच्छी स्पेक्स प्रोवाइड करता है एंट्री लेवल और बजट लेवल के फ़ोन्स में। चलिए जानते हैं इस फ़ोन की स्पेक्स और प्राइस। अगर बात करें Samsung Galaxy M zero one की तो आप लोगों को यहाँ पर परफॉर्मेंस के मामले में क्वाड कोर प्रोसेसर मिलता है 1.5 गिग्स का, जो कि MediaTek Helio M T six seven three nine processor होता है, जो कि वन जी बी रैम और सोलह जी बी के इंटरनल स्टोरेज के साथ आता है। इसमें आपको दो जी बी रैम वाला भी वेरिएंट मिल जाता है, जो कि आपको थोड़ी सी ज़्यादा कीमत पे करनी पड़ती है। वहीं पर अगर डिस्प्ले की बात करें तो 5.3 इंचेस की आप लोगों को एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो वहीं पर डिस्प्ले की अगर बात करें तो 5.3 इंचेस की फुल एच डी डिस्प्ले देखने को मिलती है, जो कि T F T L C D होती है। वहीं पर अगर कैमरे की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का आप लोगों को प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है रियर में, और 5 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। बैटरी की बात करें तो 3000 थाउज़ेंड एम एच की यानी कि तीन हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, माइक्रो यू एस बी पोर्ट मिलता है। तो फ़ोन देखने में भी आप लोगों को अच्छा लगेगा, जहाँ पर आप लोगों को पुरानी ही डिस्प्ले, ओल्ड मॉडल डिस्प्ले देखने को मिलती है। इसमें आपको वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले नहीं मिलती है। तो फ़ोन अच्छा लगता है देखने में, जहाँ पर अगर देखा जाए तो फ़ोन की स्पेक्स भी अच्छी है, जैसे कि अगर आप एंट्री लेवल में ले रहे हैं। और अगर इस फ़ोन के प्राइस की बात करें तो फ़ोन आप लोगों का चार हज़ार नौ सौ निन्यानबे रुपये की कीमत में आप लोगों को ये फ़ोन मिल जाता है, यानी कि पाँच हज़ार रुपये की कीमत में ये फ़ोन आप बाय कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पर अपने पहले फ़ोन के बारे में। पहला फ़ोन आता है हमारा पैनासोनिक एलुगा आई सेवन। इस फ़ोन में आप लोगों को स्पेक्स जो होती है वो अच्छी मिल जाती है, साथ ही साथ प्राइस भी ठीक ठाक मिल जाती है। चलिए जानते हैं इस फ़ोन के स्पेक्स और प्राइस। पैनासोनिक एलुगा आई वन की अगर आई सेवन की अगर बात करें तो परफॉर्मेंस के मामले में क्वाड कोर वन पॉइंट थ्री इसका MediaTek Helio M T six seven three seven processor मिलता है विद टू जी बी रैम और sixteen G B internal storage. जहाँ पर अगर डिस्प्ले की बात करें तो five point two four five inches की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिलती है। वहीं पर अगर कैमरे की बात करें तो 8 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है एलईडी फ्लैश के साथ, और 8 मेगापिक्सल का फ्रंट में कैमरा देखने को मिलता है। जहाँ पर बैटरी की बात करें तो फोर थाउजेंड एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है आप लोगों को इस फ़ोन में। वहीं पर अगर देखा जाए तो फ़ोन बहुत ही अच्छा लगता है, बैटरी भी आप लोगों को अच्छी मिल रही है, कैमरा परफॉर्मेंस भी अच्छी मिल रही है, साथ ही साथ डिस्प्ले भी फुल एच डी मिल रही है और आप लोगों को प्रोसेसर भी ठीक ठाक मिल रहा है एंट्री लेवल में। और आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं, आप अगर पाँच हज़ार रुपये लगाते हैं तो आपको ये अच्छी स्पेक्स मिल जाती है दो जी बी रैम के साथ। अब आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, आप लोगों को ये तीनों फ़ोन्स में से कौन सा सबसे बेस्ट लगा, आप कौन सा लेने को सोच रहे हैं, कमेंट बॉक्स में बताना मत भूलिएगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching, bye, take care and.